जिला पुलिस कुरुक्षेत्र ने जेल से भागने वाले दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। अपराध अन्वेषण शाखा दो की टीम ने जेल से भागने वाले आरोपी रजत पुत्र विजय कुमार वासी माजरी मोहल्ला शाहबाद व साबर अली पुत्र सलीम वासी रवि कॉलोनी शाहबाद को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। ये जानकारी पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र सिंह भोरिया ने प्रेस वार्ता के दौरान दी। उन्होंने बताया कि थाना शहर थानेसर में दी अपनी शिकायत में डी एस पी जेल कुरुक्षेत्र शिवेंद्र पाल सिंह ने बताया कि जिला जेल कुरुक्षेत्र के ब्लॉक नंबर तीन में गिनती के दौरान चोरी के आरोप में जिला जेल में बंद तीन आरोपी, जिनमें रोहित पुत्र जरनैल सिंह वासी शाहबाद, रजत पुत्र विजय कुमार वासी शाहबाद व साबर अली पुत्र सलीम वासी शाहबाद, तीनों हाजिर नहीं मिले। जेल विभाग द्वारा आरोपियों की तलाश की गई, लेकिन आरोपियों का कुछ पता नहीं चला। डी एस पी जेल कुरुक्षेत्र ने बताया कि तीनों आरोपी जेल से फरार हो गए हैं, जिनकी शिकायत पर थाना शहर थानेसर में मामला दर्ज करके जांच शुरू की गई। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक कुरुक्षेत्र ने मामले की जांच अपराध अन्वेषण शाखा दो को सौंपकर पांच टीमों का गठन किया था। बीस मार्च को अपराध अन्वेषण शाखा दो प्रभारी निरीक्षक प्रतीक कुमार की टीम ने मामले में तत्परता से कार्रवाई करते हुए बीस घंटे के अंदर जेल से भागने वाले आरोपी रोहित पाल पुत्र जरनैल सिंह वासी माजरी मोहल्ला शाहबाद को गिरफ्तार कर लिया। इक्कीस मार्च को आरोपी रोहित पुत्र जरनैल सिंह वासी माजरी मोहल्ला शाहबाद को माननीय अदालत में पेश करके अदालत के आदेश से कारागार भेज दिया गया था। वहीं चौबीस मार्च को अपराध अन्वेषण शाखा दो प्रभारी निरीक्षक प्रतीक कुमार की टीम ने जेल से भागने वाले दो आरोपी रजत पुत्र विजय कुमार वासी माजरी मोहल्ला शाहबाद व कुरुक्षेत्र व साबर अली पुत्र सलीम वासी रवि कॉलोनी शाहबाद जिला कुरुक्षेत्र को गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों से आगामी पूछताछ के लिए आरोपियों को पच्चीस मार्च को माननीय अदालत में पेश किया जाएगा।
तीन कैदी फरार हुए थे, एक को तो पुलिस ने बीस घंटे के अंदर ही गिरफ्तार कर लिया, दो अब गिरफ्तार।
जैसे आप जानते हैं कि बीस मार्च को आठ बजे के आसपास, साढ़े सात आठ के बीच में तीन जो हैं अंडर ट्रायल शाहबाद के रहने वाले जो बर्गलरी और चोरी के केसेस में अरेस्ट हुए थे, ये तीन जो है अंडर ट्रायल अक्यूज्ड पर्सन्स थे, ये बीस मार्च को जेल से फरार हो गए थे। तो क्योंकि मामला गंभीर था, इसकी गंभीरता को देखते हुए सी आई ए टू को इसकी तफ्तीश दी गई थी। इसमें हमने पांच टीम का गठन किया गया था, साइबर सेल को भी साथ जोड़ा गया था। तो तुरंत कार्रवाई करते हुए जैसी कंप्लेंट आई इसमें केस दर्ज किया गया और एक जो है अक्यूज्ड पर्सन तो इसमें नेक्स्ट डे ही अरेस्ट कर लिया गया था बीस घंटे के अंदर अंदर, जिसका नाम रोहित था। उसके अलावा जो दो रजत और साबर अली, ये दो को आज गिरफ्तार किया गया है शाहबाद से।
अब इनको गिरफ्तार करके इनसे पूछताछ करके कल कोर्ट में पेश किया जाएगा। किस मोडस ऑपरेंडी से ये भागे और कौन-कौन इनके साथ था, उन सभी की डिटेल में पूछताछ की जाएगी और आइंदा वैसी कार्रवाई की जाएगी।
तो कुछ इन्होंने बताया भागने का क्या मकसद था, आखिर जेल के अंदर से, जेल को इतना हाई सेंसिटिव माना जाता है, परिंदा पर नहीं मार सकता, क्यों भागे, कैसे भागे, क्या इन्होंने रचना रची भागने के लिए?
देखिए, अभी तो जस्ट अरेस्ट किए हैं, अभी इनकी डिटेल पूछताछ की जाएगी, इनको पुलिस रिमांड पे भी लिया जाएगा। उसके बाद क्या इनका क्या इनका मोटिव था, क्या इंटेंशन थी और कौन-कौन लोग इसमें और संलिप्त थे, उस सबको क्लियर किया जाएगा।